Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं आनंद मौर्य आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक पॉलीमाइड पर पर आधारित है, जिसको हम nylon भी कहते हैं। एमाइड ग्रुप के उपस्थित होने की वजह से इसे पॉलीमाइड नाम से जाना जाता है। आज हम पॉलीमाइड के raw material, method of manufacturing properties तथा इसके एप्लीकेशन के बारे में डिटेल से जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दें कि हमारे चैनल का उद्देश्य टेक्निकल कॉन्सेप्ट को इजी लैंग्वेज में एक्सप्लेन किया जाए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट टेक्निकल कॉन्सेप्ट को आसानी से समझ सके। एक्चुअली प्लास्टिक मटेरियल का कंटेंट हिंदी में काफ़ी कम अवेलेबल है, इस वजह से मैं कोशिश करूंगा कि आप सभी को हिंदी लैंग्वेज में प्लास्टिक इंजीनियरिंग से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट का कंटेंट प्रोवाइड किया जाए ताकि सारे स्टूडेंट प्लास्टिक इंजीनियरिंग को बेहतर तरीके से समझ सकें। तो चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। पॉलीमाइड एक थर्मोप्लास्टिक मटेरियल है जो कि engineering plastics में आता है। इसे कोपॉलीमराइजेशन के कंडेंसेशन प्रोसेस से बनाया जाता है। यह कार्बोक्सिलिक एसिड तथा अमीनो एसिड के रिएक्शन से बनता है। यह है एमार्फस नेचर का होता है। यह वाटर लविंग प्रॉपर्टी रखता है। इसका मतलब यह मटेरियल वाटर को सोखने की टेंडेंसी रखता है। यह कई सारी ग्रेड में अवेलेबल है। यह फ्लेक्सिबल तथा लेस रिजिड नेचर का होता, साथ ही इसमें हीट रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी होती है। यह पॉलीमाइड मटेरियल की शॉर्ट समरी थी। अब हम इसे डिटेल से डिटेल से समझते हैं। आप सभी वीडियो के लास्ट तक बने रहे ताकि आप सभी के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। साथ ही अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि इंपॉर्टेंट वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंच सके। तो चलिए अब विस्तार से समझते हैं। पॉलीमाइड को आमतौर पर nylon के रूप में जाना जाता है। यह एक प्रकार का engineering plastics है जिसमें एक्सेलेंट मैकेनिकल, थर्मल और केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं। यह एक synthetic polymer है जो polyamides के परिवार से संबंधित है, जो कि उनके आणविक संरचना में एमाइड कॉन्ग लिंकेज की उपस्थिति के कारण है। Polyamide अपने असाधारण प्रदर्शन विशेषताओं के कारण automotive, electronics, एरोस्पेस, उपभोक्ता वस्तुओं और अधिक सहित विभिन्न उद्योगों में व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। Sources of raw material. Polyamide उत्पादन के लिए कच्चा माल पेट्रोलियम आधारित स्रोतों से प्राप्त होता है। Polyamide के निर्माण में उपयोग किया जाने वाला प्राइमरी रॉ मटेरियल एसिड है, जो बेंजीन या ब्यूटाडाइन से प्राप्त होता है और एडिपोनाइट्राइल से प्राप्त हेक्सामेथिलेंडामाइन HMDA।
ये monomers लंबी श्रृंखला polyamide polymer बनाने के लिए एक polymerization प्रक्रिया से गुजरते हैं। Method of manufacture. Polyamide आमतौर पर एक condensation polymerization reaction के माध्यम से निर्मित होता है, जिसे स्टेप ग्रोथ polymerization के रूप में भी जाना जाता है। इस प्रक्रिया में अमीनो एसिड monomers के बीच रिएक्शन शामिल होती है, जिसके परिणामस्वरूप एमाइड लिंकेज का निर्माण होता है और एक उत्पाद के रूप में पानी निकलता है। यह प्रतिक्रिया बैच या कंटीन्यूअस रिएक्शन सहित विभिन्न तरीकों से की जा सकती है और इसके लिए आवश्यक आणविक भार और गुणों को प्राप्त करने के लिए तापमान और दबाव के सटीक नियंत्रण की आवश्यकता होती है। General characteristics and properties. एक mechanical properties. Polyamide excellent mechanical strength, high toughness, good impact strength प्रदर्शित करता है। इसमें हाई टेंसाइल strength उच्च है, जिससे यह डिफॉर्मेशन या ब्रेकेज के बिना भारी भार का सामना कर सकता है। इसके अतिरिक्त इसमें फटीग रेजिस्टेंस अच्छा होता है और यह रिपीटेड तनाव को सहन कर सकता है। दो डॉट थर्मल प्रॉपर्टीज। विशिष्ट प्रकार के आधार पर polyamide में अपेक्षाकृत high melting point होता है, जो आमतौर पर 180 से 300 डिग्री सेल्सियस तक होता है। यह उच्च तापमान पर अपने मैकेनिकल प्रॉपर्टीज को बरकरार रखते हुए गुड टेम्परेचर रेजिस्टेंस भी रखता है। हालांकि लंबे समय तक उच्च तापमान के संपर्क में रहने से थर्मली डिग्रेड हो सकती है। तीन डॉट केमिकल रेजिस्टेंस। Polyamide तेल, ग्रीस, ईंधन और कार्बनिक सॉल्वेंट्स सहित कई रसायनों के लिए उत्कृष्ट प्रतिरोध प्रदर्शित करता है। यह क्षार के प्रति भी प्रतिरोधी है, लेकिन स्ट्रांग एसिड से प्रभावित हो सकता है। हालांकि विशिष्ट प्रकार के polyamide के आधार पर इसका केमिकल रेजिस्टेंस भिन्न हो सकता है। चार electrical properties. Polyamide एक उत्कृष्ट विद्युत इंसुलेटर है, जो इसे विद्युत और इलेक्ट्रॉनिक अनुप्रयोगों के लिए उपयुक्त बनाता है। इसमें good dielectric strength, low dielectric constant होता है, जो इलेक्ट्रिक लीकेज तथा इंटरफेरेंस को रोकने में मदद करता है। पाँच डॉट वाटर अब्जॉर्प्शन। Polyamide में पर्यावरण से नमी को अवशोषित करने की प्रवृत्ति होती है, जो इसकी डायमेंशनल स्टेबिलिटी और मैकेनिकल प्रॉपर्टीज को प्रभावित कर सकती है। हालांकि इस प्रॉपर्टी को मॉइस्चर रेजिस्टेंस ग्रेड के उपयोग के माध्यम से कम किया जा सकता है। प्रोसेसिंग बिहेवियर और एप्लीकेशन। Polyamide एक बहुमुखी मटेरियल है जिसे विभिन्न तकनीकों का उपयोग करके प्रोसेस किया जा सकता है, जिसमें injection moulding, extrusion, blow moulding और बहुत कुछ शामिल हैं। यह गुड फ्लो प्रॉपर्टीज रखता है और आसानी से जटिल आकार और जटिल भागों में ढाला जा सकता है।
Polyamide के कुछ सामान्य अनुप्रयोग हैं। एक, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री, मोटर वाहन क्षेत्र में engine components, fuel system parts, विद्युत कनेक्टर्स, गियर, बेयरिंग्स और विभिन्न आंतरिक और बाहरी घटकों के उत्पादन के लिए पॉलियामाइड का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है क्योंकि इसकी excellent mechanical strength, heat resistant और केमिकल रेजिस्टेंट होती हैं। दो, electrical और electronics. इसके electrical इंसुलेटिंग प्रॉपर्टी के कारण polyamide connectors, switch, circuit breaker, cable insulation और अन्य विद्युत घटकों के निर्माण में व्यापक रूप से प्रयोग किया जाता है। तीन डॉट कस्टमर गुड्स। पॉलियामाइड उपभोक्ता वस्तुओं जैसे खेल उपकरण, उपकरण, उपकरण और विभिन्न घरेलू वस्तुओं में अनुप्रयोग पाता है। इसका उपयोग रसोई के बर्तन और कपड़े के रेशे जैसे उत्पाद बनाने के लिए किया जाता है। चार, औद्योगिक अनुप्रयोग। पॉलियामाइड का उपयोग औद्योगिक अनुप्रयोगों में किया जाता है, जिसमें conveyor belt, gear, bearings, rollers और अन्य घटक शामिल हैं, जिनमें हाई strength वियर रेजिस्टेंस की आवश्यकता होती है। पाँच, textile polyamide fibre, जिसे आमतौर पर nylon fibre के रूप में जाना जाता है, का उपयोग कपड़ा उद्योग में परिधान, कालीन और औद्योगिक कपड़ों के उत्पादन के लिए किया जाता है। nylon कपड़ों को उनकी strength, फ्लेक्सिबिलिटी और फ्रिक्शन रेजिस्टेंस के लिए जाना जाता है। बाजार में विभिन्न प्रकार के पॉलियामाइड उपलब्ध हैं, जैसे nylon 6, nylon छह बटा छह, nylon छह बटा बारह, nylon ग्यारह और nylon बारह, प्रत्येक विशिष्ट गुणों और अनुप्रयोगों के साथ। उपयुक्त पॉलियामाइड प्रकार का चुनाव अंतिम उत्पाद की डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स और आवश्यकताओं पर निर्भर करता है। इस तरह से आज के वीडियो में हमने पॉलीमाइड के बारे में जानने का प्रयास किया। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, अगर अच्छी ना लगी हो तो डिसलाइक करें, साथ ही कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। साथ ही अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरीके के इम्पोर्टेंट वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप सभी तक पहुंच सके। धन्यवाद।